जी स्टूडेंट्स, तो आज हम 6.4 के क्वेश्चन नंबर 8 से स्टार्ट करते हैं। इसमें क्या पूछा गया है? <clears throat> If S N two sorry if S two S three S five are sum of two n three n five n term of the A P, show that S five is equal to five into S three minus S two. <clears throat> तो ये हमने बेसिकली प्रूव करना है। तो चलें इससे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने जनरल फार्मूला लिखना था लेकिन थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, तो इसको कंसीडर मत करें। <clears throat> सबसे पहले हम एस टू को लिखते हैं, चूँकि उसमें हमें एन दिया हुआ है तो हम एन की जगह टू एन लिखेंगे यहाँ पे देखें। और इसी तरह जो अंदर एन माइनस वन डी होता है वहाँ पे भी हम टू एन लिखेंगे क्योंकि एन की वैल्यू हमें गिवन है। इसी तरह जब एस थ्री के लिए लिखना शुरू करेंगे तो थ्री एन यहाँ पे भी और एन माइनस की जगह भी थ्री एन ही आएगा। फाइव के लिए भी वैसे ही हम एक टर्म निकाल लेंगे। अब हमारे पास तीन जो है वो टर्म्स हैं। अब हमने बेसिकली बनाना क्या है, हमने ये वाली चीज़ बनानी है और उसे फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है। तो एस थ्री जो कि हमें यहाँ पे गिवन है, सॉरी हाँ जी, एस थ्री हमें यहाँ पे गिवन है और एस टू यहाँ पे गिवन है, इन दोनों को हमने उठा के तो माइनस कर देना है, जो कि मैंने नीचे अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे मैंने यही काम किया है, एस थ्री में से एस टू को माइनस कर दिया है। यहाँ पे सबसे पहले जो ऊपर हमने इक्वेशन बनाई है एस थ्री के लिए वो लिखी, माइनस लगाया सेंटर में, और फिर एस टू के लिए जो इक्वेशन है वो लिख दी। अब हमने क्या करना है कि नेक्स्ट पे ये जो थ्री है ना इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तमाम टर्म्स के साथ हम थ्री को मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ तक। इसी तरह ये वाला टू भी इन तमाम टर्म्स के साथ जो है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा वन तक। तो चलें अब इसको मल्टीप्लाई करवा देते हैं। जब अंदर मल्टीप्लाई हुआ टू के साथ थ्री तो सिक्स ए आ गया। इसी तरह थ्री एन के साथ थ्री मल्टीप्लाई हुआ तो नाइन एन आ गया और वन के साथ हुआ तो थ्री। इसी तरह इस साइड पे टू को मल्टीप्लाई करवाया, टू टू ज़ार फोर हो गया, अंदर इस टू के साथ हुआ तो फोर एन आ गया, वन के साथ हुआ तो टू आ गया। अब हमने नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है जी, नेक्स्ट स्टेप में हमने ये डी को अंदर मल्टीप्लाई करवा देना है। इन दोनों टर्म्स के साथ डी मल्टीप्लाई हो रहा है, ये वाला डी भी अंदर दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है। सिंपल हमने यहाँ पे ये किया है, तो नाइन एन डी आ गया, थ्री डी आ गया और फोर एन डी और टू डी आ गया, ठीक है। अब हमने क्या करना है कि हमारे पास इन दोनों रकमों में कुछ कॉमन वैल्यूज़ आ रही हैं, और वो कॉमन वैल्यूज़ कौन सी हैं, यहाँ पे भी देखें एन डिवाइडेड बाय टू है और यहाँ पे भी एन डिवाइडेड बाय टू है। तो इस एन डिवाइडेड बाय टू को हमने लिया कॉमन और बाकी रकमों को रख लिया हमने अंदर, ठीक है।
तो यहाँ पे देखें six A nine D three minus three D four A minus four A minus four N D and plus two D हमारे पास यहाँ पे आ गया है।
अब आप देख रहे हैं कि ये वाला जो माइनस था वो अंदर मल्टीप्लाई हुआ है सबके साथ, इसलिए इन सब के साइन जो हैं वो चेंज हैं यहाँ पे, ठीक है। तो परेशान नहीं होना इससे कि ये यहाँ पे क्या हुआ है। तो अब हम इनकी जो आ, आ, काट लेंगे जो सेम है उनमें, जैसे ये सिक्स ए और माइनस फोर ए हुआ तो टू ए रह गया, ठीक है। इन दोनों का आंसर यहाँ पे लिख दिया। इसी तरह एन डी को अगर देखें नाइन में से फोर चले गए तो बाकी फाइव एन डी यहाँ पे लिख दिया। इसी तरह थ्री में से टू डी चले गए तो डी का आंसर भी हमने लिख दिया। अब हम नीचे मूव करते हैं कि मज़ीद इसे क्या करना है। तो यहाँ पे देखें अब हमारे पास जो है वो क्वेश्चन ऑलमोस्ट सॉल्व हो चुका है। हमने सिंपल क्या किया यहाँ पे, अगेन डी इन दोनों टर्म्स में कॉमन है तो इसको हमने डी को बाहर लिख लिया है, सही है। और अब हमने जस्ट क्या करना है, S three minus S two का तो हमें ये वाली वैल्यू मिल गई है। एस थ्री को जब करें एस टू में से माइनस, अब जस्ट हमने फाइव पुट कर देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे भी इस साइड पे भी फाइव लगा दिया इस इक्वेशन के, और इन दोनों का आंसर जो कि ये वाला था उसके साथ भी यहाँ पे हमने फाइव लगा दिया, ये देखें, ठीक है। तो ये जस्ट हमने करना है। तो अब हमें ये प्रूव हो गया कि <clears throat> S five from equation three वाकई ही ये जो न्यू वैल्यू बनी है ये किसके इक्वल बनी है, एस फाइव के इक्वल, जो कि हमने इक्वेशन बनाई थी। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे उसकी वैल्यू देख लें एक बार, और यहाँ पे भी उसकी वैल्यू आप नोट कर लें। ये देखें, ये सेम वही जो है वो वैल्यू है जो हमने यहाँ पे निकाली है। यहाँ पे जो हमने ये वाली वैल्यू निकाली थी स्टार्ट ऑफ द इक्वेशन पे, अब देखें कि लास्ट पे भी यहाँ पे भी वही वैल्यू बन गई है। इट्स मीन कि हमने हमारा क्वेश्चन का आंसर बिल्कुल करेक्ट है। तो चलें अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी स्टूडेंट्स, तो अब हम क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ चलते हैं। इसमें क्या पूछा गया है कि obtain the sum of all integer in first thousand integer which are neither divisible by five और nor by two। के हमने फर्स्ट थाउजेंड इंटीजर्स लिखने हैं जो कि ना तो फाइव पे डिवाइड होते हैं और ना ही टू पे। तो चलें सबसे पहले ऐसे ढूंढते हैं। पहले हमने लिखा वन जो कि टू पे भी नहीं होता और ना फाइव पे टू होता है, इसलिए उसे नहीं लिखेंगे। थ्री लिखा, थ्री भी नहीं होता, फाइव होता है इसलिए उसे भी नहीं लिखेंगे। सेवन लिखेंगे, एट भी नहीं लिख सकते, नाइन लिखेंगे। तो अब देखें फर्स्ट टेन वैल्यूज़ के अंदर हमारे पास ये चार निकले हैं। अब अगली टेन वैल्यूज़ में देख लेते हैं, eleven, thirteen, seventeen, nineteen, again हमारे पास चार ही निकले हैं। और इसी तरह आप आगे देखें तो हमारे पास जो है अगेन चार निकले। अब हम लास्ट वाली वैल्यूज़ को भी देख लेते हैं। ज़ाहिर है सारे लिखेंगे तो लिखना बहुत मुश्किल है। लास्ट वाले थाउजेंड से पहले वाले चार भी हमने यूँ लिख लिए जो नाइन्टी और थाउजेंड के दरमियान आते हैं, ठीक है, नाइन्टी नाइन और थाउजेंड के दरमियान। तो अब ये देखें कि <clears throat> दस दस की नंबर्स में हमें चार चार नंबर मिल रहे हैं, ठीक है। दस दस के डिफरेंस पे हमें टोटल चार चार नंबर जो हैं वो मिल रहे हैं, ठीक है। और इट्स मीन के हमें हंड्रेड में फोर्टी फोर्टी नंबर मिलते हैं, ठीक है। हंड्रेड में हमारे जो है वो अगर हम हंड्रेड देखेंगे, एक सौ को देखेंगे तो उसमें हमारे टोटल कितने नंबर बनेंगे, चालीस। यानी कि इस तरह के पेयर अगर हम दस दस के बनाएंगे हंड्रेड तक के तो हमें चालीस वैल्यूज़ हमारे पास निकलेंगी। तो हमने इसको अरेंज कर लिए चार चार में ताकि हमें ज़ाहिर है one plus two plus three एक एक करके अगर हम लिखेंगे तो काफ़ी लंबा जो है वो बन जाएगा। हमने इनको चार चार में अरेंज कर लिया। एक तो ये है कि हंड्रेड में से हमें चालीस मिल जाएंगे, हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करेंगे तो थाउजेंड नंबर भी जो है वो पूरे हो जाएंगे। तो चलें अब हमने <clears throat> चार चार के जो है वो पेयरिंग करके उसका प्लस कर लिया, सम अप किया तो पहले का ट्वेंटी आया, इस वाले का इन इसका किया तो हमारे पास सिक्सटी आ गया, अगले का किया तो हमारे पास हंड्रेड आ गया और लास्ट वाले का किया तो हमारे पास थ्री नाइन एटी यानी थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड एटी आ गया। तो ये हमारे पास एक एपी आ गई, इसमें से ए वन भी हमने निकाल लिया जो कि ट्वेंटी है पहली वैल्यू, डी जो है वो हमने निकाल ली सेकंड में से पहली को माइनस करके फोर्टी आ गया, और इसी तरह ए एन लास्ट जो है वो हमें गिवन है three nine eight zero last value इस एपी की। अब हमने ये वाला फार्मूला जो हमें आ, पता है A N is equal to A one plus N minus one D, उसमें ए एन की जगह ए एन की वैल्यू पुट कर दी, ए वन की जगह ए वन की, एन माइनस वन वैसे ही रहने दिया और फोर्टी डी की जगह हमने पुट कर दिया। अब इस फोर्टी ने अंदर मल्टीप्लाई हो जाना है दोनों के साथ, तो हमारे पास आ गया twenty plus forty minus forty. अब यहाँ पे एक मिस्टेक हो गई है थोड़ी सी, उसको जो है मैं अब यहीं पे मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि कट वगैरह करना पड़ेगा, दोबारा से एडिट करना पड़ेगा। और वो ये है कि ये माइनस फोर्टी है और ये ट्वेंटी है, तो माइनस फोर्टी में से जब ट्वेंटी निकलेंगे तो आंसर आएगा सिक्सटी, गलत आंसर है, यहाँ पे आएगा आंसर माइनस ट्वेंटी, ठीक है, माइनस ट्वेंटी आंसर आएगा। ये सिक्सटी वाला आंसर बिल्कुल गलत है, यहाँ पे माइनस ट्वेंटी मैं लिख देता हूँ, ठीक है, ये वाला माइनस ट्वेंटी आंसर आना है। ये वाला माइनस ट्वेंटी जब उठ के इधर जाएगा तो ये माइनस ट्वेंटी की बजाय प्लस ट्वेंटी बन जाएगा, ये सिक्सटी नहीं होगा, ठीक है। और थ्री नाइन एटी प्लस जब ट्वेंटी करेंगे हम तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, फोर थाउजेंड।
डिवाइडेड बाय हमने क्या कर देना, ये फोर्टी एन है ना, तो फोर्टी इधर मल्टीप्लाई हो रहा है एन के साथ, इधर आके डिवाइड हो जाएगा इसके नीचे फोर्टी। तो ये आपके पास हमारे पास आंसर आ जाएगा फोर वन ज़ार फोर, तो ज़ीरो ज़ीरो वन हंड्रेड हमारे पास इस तरह से आंसर आ गया। यहाँ पे मैंने आंसर सही लिख दिया, यहाँ पे बस जल्दी में थोड़ा सा ना गलती हो गई है। तो <clears throat> ये वाला थोड़ा सा इसमें कॉम्प्लेक्स, एक कॉम्प्लेक्सिटी आ गई है, बाकी जो है क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। अब हमने सम का जो है वो फार्मूला लगाना है। ये वाला सिंपल सम का फार्मूला है, इसमें हमें जो जो वैल्यूज़ पता है वो लिख देनी है। एन की वैल्यू पता है हंड्रेड है, टू फार्मूले वाला ट्वेंटी हमारे पास ए वन है, हंड्रेड हमारे पास फार्मूले वाला सॉरी एन है, और माइनस वन और फोर्टी हमारे पास डी है। तो अब इसको जस्ट हमने सॉल्व कर देना है। सॉल्व कैसे करना है कि टू डिवाइडेड बाय टेन हंड्रेड हुआ तो फिफ्टी आ गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो फोर्टी आ गया, और इन जो है हंड्रेड माइनस वन किया तो ninety nine, ninety nine multiply by forty किया तो थ्री नाइन सिक्सटी। अब इन अंदर वाली दोनों को जमा करके फिफ्टी से मल्टीप्लाई, यानी कि एस टेन में हमारे पास टोटल सम जो है, अगर हम तमाम वैल्यूज़ का सम करें उन तमाम इंटीजर्स का, तो वो क्या आएगा, दो लाख। अब हम क्वेश्चन नंबर टेन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में जो है वो क्या पूछा गया है, इसको डिस्कस कर लेते हैं। <clears throat> तो क्वेश्चन नंबर टेन में वो पूछ रहे हैं कि जो एस एट है and S nine are sum of the first eight and nine term of the A P, find S nine if fifty S nine and sixty three S eight and A one उन्होंने हमें बस गिवन किया है और वो है ए टू। तो अब हमने सिंपल क्या करना है, इन दोनों को इक्वल में लिखा fifty S nine sixty three S eight, दोनों का जो है वो फार्मूला खोल दिया, एस नाइन का फार्मूला, सम का फार्मूला, ठीक है। क्या होगा, एन की जगह नाइन लगाएगा, लगाएंगे ओवर टू, वही फार्मूला है जो कि हम पहले भी यूज़ करते हैं ऊपर सम के लिए। एस एन जो है वो किसके इक्वल होता है, एस एन इक्वल होता है N over two into two A one plus, plus N minus one D, ठीक है, एन माइनस वन मल्टीपल के ब्रैकेट्स में होता है। और ये वाला फार्मूला सिंपल हमने यही वाला फार्मूला जो है वो लगा दिया यहाँ पे, ये देखें मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी लगा दिया, इसमें सिक्सटी थ्री है और आगे एस एट का फार्मूला हमने खोल दिया, सिंपल वही काम किया है। अब हमने क्या करना है जी, नेक्स्ट, नेक्स्ट में अब हमने क्या करना है, सिंपल है इसमें भी <clears throat> ये जो टू है इसकी जगह ए में, ए वन में हमने टू की वैल्यूज़ पुट कर दी हैं, ये देखें। और दूसरा काम क्या किया है, ये टू से इस ट्वेंटी को काट दिए और ट्वेंटी फाइव जो है वो आंसर आ गया। इसी तरह ये वाला, और इसी तरह इस टू से हम सिक्सटी थ्री को जो है वो काटेंगे, लेकिन वो तो कटता नहीं है, तो हम क्या करेंगे, एट से इसको काट देंगे और टू फोर ज़ार एट आ गया, ये यहाँ पे उसका आंसर लिख दिया। और इसी तरह ए वन की जगह हमने उसकी वैल्यू लिख दी और एट माइनस वन सेवन रह गया और सेवन डी, इसी तरह nine minus one eight D हमारे पास आंसर आ गया। अब हमने जो है क्या करना है, नेक्स्ट पे इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो टू ट्वेंटी फोर आ गया, अंदर वाला टू टू फोर हो गया प्लस एट डी। इसी तरह सिक्सटी थ्री को फोर से किया तो टू फिफ्टी टू और टू टू ज़ार फोर और सेवन डी। अब ये आ गया है हमारे पास। अब टू ट्वेंटी फाइव को अंदर वाली दोनों से और टू फिफ्टी टू को भी अंदर वाली दोनों से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये वाला आंसर आ जाएगा हमारे पास <clears throat> respectively. अब हमने सेम जो डी वाले हैं वो ये वाले भी इस साइड पे ले आएंगे सारे, और ये वाले जब माइनस किए तो हमारे पास वन ज़ीरो आ गया और इन दोनों को किया तो हमारे पास थर्टी सिक्स डी आ गया। अब हमने डी की वैल्यू निकालनी है तो माइनस वन ज़ीरो एट को जो इधर माइनस हो रहा है इधर जाके इक्वल टू के दूसरी साइड पे भेजा, वन ज़ीरो एट प्लस में आ गया। अब थर्टी सिक्स से इसको डिवाइड कर दिया तो डी की वैल्यू हमारे पास थ्री आ गई। अब हम जो है <clears throat> यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डी की वैल्यू हमारे पास थ्री जो है वो आ गई है। तो अब हमने क्या करना है, एन एस नाइन की वैल्यू अब हमने फाइंड आउट कर ली कि एस नाइन की वैल्यू हमारे पास अब या ए पी में हमारे पास जो एस नाइन की वैल्यू है वो क्या है। यहाँ पे देखें जी, अब हमें पता है एस नाइन के लिए एन नाइन यूज़ होना है, वो तो हमने पहले ही पता था, ठीक है। ए की वन जो है हमारे पास टू है, वो भी हमें गिवन था। डी अब हमने फाइंड आउट कर लिया कि थ्री है, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे टू टू ज़ार फोर हो गया, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है, और टू ओवर नाइन है। अब हमने क्या किया, फोर प्लस ट्वेंटी फोर किया तो ट्वेंटी एट आ गया। अब इन तीनों को जो है वो टू को ट्वेंटी एट से काटा तो फोर्टीन आ गया, फोर्टीन मल्टीप्लाई बाय जब हमने नाइन नाइन किया तो वन ट्वेंटी सिक्स हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है। अब हम जो है क्वेश्चन नंबर इलेवन पे मूव करते हैं। इलेवन में क्या पूछा गया है जी स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में वो कह रहे हैं the sum of nine term of an AP is one seventy one and eight term is thirty one. Okay, तो सम को मैं एस ए से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ कि सम ऑफ नाइन टर्म क्या है वन सेवेंटी वन और
एक जो जस्ट एट टर्म है वो कितनी है, 31। तो सम के लिए जो फार्मूला होता है वो आपको पता ही है, <clears throat> N by two into two A plus N minus one D, ये मैंने शॉर्ट करके लिख दिया है, एन में से वन माइनस किया। एन जो है हमारे पास चूँकि ये नाइन टर्म है तो यहाँ पे भी नाइन लगेगा और एन में भी नाइन लगेगा, और एन माइनस वन किया तो यहाँ पे एट आ गया, ठीक है, ये वाला। और आगे ये वन सेवेंटी वन के इक्वल है। आगे इसको सॉल्व करना है, टू को इधर से कॉमन ले लिया इन दोनों में से, इन दोनों के अंदर टू है और उसको नीचे डिवाइड कर दिया इस टू से, इस टू से ये डायरेक्ट कट गया और इस टू से ये एट वाला फोर रह गया, तो यहाँ पे ये आ गया। अब हमने नाइन को जो है इधर भेज के डिवाइड कर दिया तो हमारे पास ये आ गया A plus four D is equal to nineteen. अब यहाँ पे तो हमें सम का फार्मूला लगाना पड़ा था, लेकिन यहाँ पे <clears throat> ये सिंपल एट्थ टर्म है, सो यहाँ पे हमें सॉरी ये वाला फार्मूला नहीं लगाना पड़ेगा। तो जस्ट हमें क्या लिखना पड़ेगा, A one plus N minus one D, ठीक है, A one plus N minus one D वाला फार्मूला लगाया तो ये बन गया A plus seven D, eight minus one is equal to seven D is equal to thirty one. अब हमने क्या करना है, यहाँ पे ये लिखने में थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे इक्वल टू की बजाय इज सॉरी प्लस लिख दिया है, तो यहाँ पे इक्वल टू ही आपने इसको कंसीडर करना है जी। तो यहाँ पे हमने जस्ट इस वाली को इसमें से माइनस कर लेना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखें, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ A plus seven D is equal to thirty one और माइनस इससे कर दूँ minus A minus four D is equal to minus nineteen, ठीक है। तो इसका क्या आंसर आएगा, यानी इस वाली इक्वेशन को इसमें से इसको माइनस कर दिया है, ठीक है। तो ये वाला ए जो है इस ए से कैंसिल आउट हो गया, सेवन में से फोर गए तो थ्री डी आंसर आ गया, और इसी तरह थर्टी वन में से नाइनटीन गए तो हमारे पास ट्वेल्व आंसर आ गया। अब डी की वैल्यू किसके इक्वल आ जाएगी, थ्री इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर जाके ट्वेल्व के साथ डिवाइड हो जाएगा, और डी हमारे पास आ गया इज इक्वल टू फोर, ठीक है। तो यूँ हमने जो है ये वाली वैल्यू निकाल ली है। ये थोड़ा सा यहाँ से जो है ना ये आपके लिए कम्प्लेक्स था, तो हमने बाय सब्ट्रैक्टिंग का मैंने यहाँ पे साइड पे एक्सप्लेन कर दिया। तो इस तरह डी की हमारे पास अब वैल्यू आप देख सकते हैं क्या आ गई है, यहाँ पे फोर वैल्यू आ गई है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। तो चलें अब आगे मूव करते हैं। <clears throat>
तो अब हम जो d की वैल्यू आई है उसको हम इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, ठीक है। इस वाली इक्वेशन में d की वैल्यू जब पुट करेंगे तो यहाँ पे देखें हमारे पास क्या आ जाएगा कि d की वैल्यू किसके इक्वल है, a plus four d is equal to nineteen. इसको यहाँ पे पुट कर दिया और जस्ट सिंपल मैं अब इसमें वैल्यू पुट कर रहा हूँ। ये देखें d की जगह मैंने फोर पुट कर दिया ये, और अब हम आगे मूव करते हैं तो ये हमारे पास बन गया फोर को जब फोर से मल्टीप्लाई करवाया तो सिक्सटीन आ गया। अब ए की वैल्यू हम इजीली निकाल सकते हैं, सिक्सटीन इधर प्लस हो रहा है, दूसरी साइड पे जाके माइनस हुआ और थ्री के इक्वल आ गया। अब हमें जो है सिक्सटीन नाइनटीन में से माइनस किया जब सिक्सटीन तो थ्री के इक्वल आ गया। अब हमारे पास ए जो है वो थ्री के इक्वल है, यहाँ पे सॉरी फोर लिख दिया है, तो ए अब हमारे पास किसके इक्वल आ गया, यहाँ पे a is equal to three. So यहाँ पे ये गलती से फोर लिखा गया, डी भी फोर के इक्वल है और ए हमारे पास थ्री के इक्वल है। तो ए वन में हमने जस्ट ए जो है वो पुट किया तो यहाँ पे भी थ्री आ गया। ये जो हमने ए निकाला है वही हमने बस वैल्यू पुट कर दी। अब सीरीज़ बनानी है ना, तो सेकंड टर्म निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ए में डी ऐड कर देंगे। ए हमारे पास थ्री है और फोर ऐड कर दिया तो सेवन आ गया। ए थ्री बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ए वन में टू डी ऐड करेंगे। ये छोटी छोटी सी मिस्टेक्स आ गई हैं काफ़ी सारी, तो टू डी ऐड करेंगे तो फोर टू ज़ार एट हो जाएगा। इसी तरह ए ए एन के लिए जो है ए फोर के लिए हम क्या करेंगे, A plus three D add करेंगे और ट्वेल्व और फिफ्टीन। तो ये एक छोटी सी तो कुछ मिस्टेक्स यहाँ पे हो गई हैं काफ़ी सारी, तो ये आपने नोट कर लेनी है। थ्री सेवन इलेवन और फिफ्टीन ये हमारे पास सीरीज़ है, रिक्वायर्ड सीरीज़, ठीक है जी। तो अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ मूव करते हैं। इसमें क्या पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हमें कहा गया है कि the sum of S nine S seven is two zero three, S nine minus S seven is forty nine and S seven and S nine begin sum of seven और nine term of an A P respectively. अब हमें जो है वो काफ़ी चीज़ें गिवन हैं यहाँ पे। पहले हमें उन्होंने क्या बताया कि S nine plus S seven करें तो हमारे पास क्या आंसर आता है टू ज़ीरो थ्री। इसी तरह S nine minus S seven करें तो फोर्टी नाइन आंसर आता है। इन दोनों टर्म्स को अगर हम सिंपली ऐड कर लेते हैं, ठीक है, ऐड करना है सिंपल, तो क्या होगा, ये एस सेवन और ये वो प्लस का है, ये माइनस का, आपस में कट गए।
एस नाइन दोनों को जब प्लस किया तो हमारे पास टू एस नाइन आ गया और two zero four three plus forty nine किया तो टू फिफ्टी टू आ गया। अब हमने एस की वैल्यू एस नाइन की वैल्यू निकालनी है तो टू इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इसको इधर भेज के डिवाइड कर दिया और हमारे पास वन ट्वेंटी सिक्स के इक्वल आ गई एस नाइन। ठीक है, इसी तरह अब हमने जिस तरह नाइन एस नाइन की वैल्यू निकाली है, एस सेवन की वैल्यू भी इसी तरह से निकाल लेंगे। लेकिन आपको पता है कि एस सेवन जो है अगर तो वो एडिशन करेंगे तो वो कट जाते हैं। अब हमने इनको नहीं काटना, अब हमने इन वाली टर्म्स को काटना है। तो ये वाली टर्म्स कैसे कट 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 जाएंगी अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को आपस में माइनस कर दें। पहले ऐड किए तो एस सेवन कट गए थे, अब जब माइनस करेंगे तो ये वाले कट जाएंगे, ये वाले हमें मिल जाएंगे। कैसे? अगेन वही काम करना है, जब हमने इसको जो है वो माइनस किया तो इधर माइनस लग गया, इधर प्लस लग गया, साइन चेंज हो जाने हैं ना सबके, यहाँ पे माइनस लग गया। ठीक है, एस नाइन एक प्लस का है एक माइनस का है तो कट गए। <clears throat> अब ये दोनों प्लस प्लस के हैं तो यहाँ पे भी टू एस सेवन आ गया और टू ज़ीरो थ्री में से फोर्टी नाइन माइनस किए तो वन फिफ्टी फोर आ गया। अगेन वही हमने टू को इधर डिवाइड किया तो हमारे पास एस सेवन की वैल्यू भी निकल आई जो कि सेवेंटी सेवन है। अब हमने क्या करना है जी, नेक्स्ट एस नाइन हमें गिवन थी कि वन ट्वेंटी सिक्स है जो हमने यहाँ पे निकाल ली है, इसको हम आगे सॉल्व करते हैं। <clears throat> थोड़ा सा ऊपर कर दूं ताकि हमें सही से नज़र आ जाए। अब हमने जो है इसकी जगह एस नाइन को जो है वो सम का फार्मूले में रखा और एन की जगह हमने नाइन ले लिया। यहाँ पे ए वन वैसे के वैसे और एन की जगह बस नाइन पुट कर दिया is equal to one twenty six. अब हमने उसको नाइन माइनस वन किया तो एट डी रह गया और टू ए वैसे ही एज it is. अब हमने इस टू को जो है वो कॉमन ले लिया बाहर। इसका क्या फ़ायदा होगा अब मैं एक बार बता दूं आपको सही से। यहाँ पे भी टू है और एट में से भी टू को कॉमन लिया जा सकता है, तो उस दोनों को टू को कॉमन लेके इस टू से काट दिया है। ठीक है, हमने इस टू से काट दिया तो बाहर वाला टू और अंदर वाले टू जो हैं वो कॉमन वाले कट गए, तो हमारे पास ये वैल्यू रह गई। अब हमने क्या करना है कि नाइन को सिंपल <clears throat> अंदर जो है वो हमने मल्टीप्लाई करवा दिया तो nine A plus four D रह गया हमारे पास। एक ये हमारे पास इक्वेशन आ गई, सॉरी अंदर मल्टीप्लाई नहीं किया, हमें इस वाले नाइन को इधर डिवाइड कर दिया वन ट्वेंटी सिक्स से, तो हमारे पास फोर्टीन आंसर आ गया। A plus four D is equal to fourteen. अब हम इस इक्वेशन को आगे हम यूज़ करने वाले हैं तो इसको आपने याद रखना है। इसी तरह हमने जो इसके साथ किया वही एस सेवन के साथ भी करेंगे। सिंपल वैल्यूज़ पुट कर दी, इसको मैंने शॉर्ट करके लिखा है। इसमें भी then to को जो है वो कॉमन लेके नीचे वाले टू से काट दिया और हमारे पास ये वाली वैल्यू आ गई। इसमें भी हमने सेवन को इधर भेज के सेवेंटी सेवन से डिवाइड कर दिया और हमारे पास जो लास्ट में वैल्यू बची वो है ये वाली।
अब हमारे पास अगेन दो इक्वेशनें बन गई हैं, एक इक्वेशन थ्री एक इक्वेशन फोर। तो जब हम इन दोनों इक्वेशन को आपस में सब्ट्रैक्ट करेंगे, बेसिकली तो हमने डी निकालना है ना, अभी इधर से ही हम डी क्यों नहीं निकाल सकते, क्योंकि यहाँ पे ए भी है और यहाँ पे भी ए है, तो हम डी नहीं निकाल सकते। अब यहाँ पे इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ए ए से कट जाएगा, ठीक है। तो जब ए वाला ये वाला इस साइन चेंज हो जाएंगे ना सब्ट्रैक्ट करते हुए, तो ये माइनस का ए बन जाएगा, इससे कट गया। यहाँ पे भी प्लस का थ्री डी की जगह माइनस का थ्री डी होगा और ऊपर फोर डी है तो सिंपल वन डी रह गया, और हमारे पास फोर्टीन माइनस इलेवन भी किया तो हमारे पास थ्री आ गया। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं डी हमने क्या निकाल लिया है, डी इक्वल हो गया हमारे पास थ्री के, ठीक है। <clears throat> अब हमने क्या करना है, पुट कर देना है डी को थ्री के इक्वल इक्वेशन नंबर थ्री में, सही है। मैंने आपको बताया था कि यहाँ से हमने आगे इस इक्वेशन को यूज़ करना है, तो हमने जस्ट इसमें अब डी की वैल्यू पुट कर देनी है। थोड़ा सा मैं फिर ऊपर कर लेता हूँ ताकि हम आगे आसानी से काम कर सकें। तो यहाँ पे हमने डी की वैल्यू रख दी इक्वेशन नंबर थ्री में, d is equal to, अ, जो है वो, अ, थ्री है, तो ए प्लस फोर डी की जगह हमने थ्री लिख दिया और हमारे पास आ गया ये इक्वल फोर्टीन के, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, <clears throat> तो सॉरी ये फोर्टीन के तो ऑलरेडी इक्वल है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व आ गया और फोर्टीन नीचे आ गया। इसी तरह जब हमने ट्वेल्व को उधर भेजा फोर्टीन में से, तो ए वन जो है हमारे पास टू के इक्वल आ गया। जब हमारे पास ए वन निकल आई है तो बाकी टर्म जो है आपको पता है हमारे पास फार्मूला होता है, ए टू जो है उसमें डी जो है वो ए वन में अगर हम डी प्लस कर देंगे तो वो ए टू निकल आएगा। ए थ्री में हम जो है एक नंबर कम डी, ए थ्री है तो हम टू डी प्लस करेंगे, ए टू था तो हमने टू से एक नंबर कम डी क्या होता है वन डी, वो प्लस किया। और ए वन में तो, अ, एक नंबर ए कम डी, ए वन से एक नंबर कम डी ज़ीरो होता है तो ज़ीरो डी, अ, ऐड कर ही नहीं सकते। तो इसलिए आगे, आगे भी हमने फाइंड करनी है, तो ए फोर में हमने ए वन में प्लस कर देना है थ्री डी और ए फाइव के लिए हमने ए वन में प्लस कर देना है फोर डी, इस तरह चलते जाएंगे। तो हमारे पास अब जो रिक्वायर्ड ए पी है वो क्या है, टू, फाइव और एट। ये हमारे पास आंसर आ गया है कि हमें ये वाली सीरीज़ जो है वो चाहिए। तो अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या पूछा गया है। चलें इसको देख लेते हैं। ये भी क्वेश्चन जो है वो पिछले क्वेश्चन से मिलता जुलता है। सिंपल हमें जो है वो बताया गया है कि एस सेवन और S nine are the sum of the first seven and nine term of the A P respectively. If यहाँ पे हमें उन्होंने बता दिया एस नाइन जो है वो एटीन के इक्वल है और एस सेवन इलेवन के इक्वल है एंड ए सेवन भी गिवन है जो कि ट्वेंटी के इक्वल है। फाइंड द series. अब हमने यही इंफॉर्मेशन जो हमें यहाँ पे दी गई है इसको उठा के यहाँ लिख लिया, ठीक है।
एस नाइन का सम का हमने फार्मूला खोला तो ये हमारे पास आ गया, ठीक है। फार्मूला आपको याद है, S N is equal to N divided by two, ठीक है। और उसके अंदर जो था वो था two A one plus N minus one D, ठीक है, और ये ब्रैकेट में थे और यहाँ पे, ठीक है। तो ये वाला फार्मूला हमने सिंपल जो है वो पुट कर के दिया और ओपन कर दिया, इस साइड पे भी, ऊपर भी और नीचे भी। तो <clears throat> एस सेवन के लिए जो है वो सिक्स डी निकल आया और एस नाइन के लिए एट डी, यानी उस एन से एक नंबर कम डी निकल आए। अब हमने उनको जो है वो यहाँ पे क्या करना है कि जो टू टूज़ हैं इसके अंदर भी टू है और साथ वाले के अंदर भी टू है, उसको कॉमन लिया और इस टू से काट दिया। तो इसलिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि टू ख़त्म हो गए हैं सारे। इसी तरह नीचे भी हमने यही किया, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, इन दोनों के टू को कॉमन लेके इसके टू से काट दिया, तो यहाँ पे भी हमारे पास ये वैल्यूज़ आ गई। अब हमने क्या करना है कि हमारे पास एक है A one plus three D, ठीक है। अब हमने किया क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा आपको शायद कंफ्यूजन हो, मैं ऊपर करके इस टर्म को भी आपको क्लियर करवा देता हूँ। थोड़ा सा मैं इसको एक बार स्क्रीन को ऊपर कर लूँ। यहाँ पे हमने क्या किया है कि ये जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हमने यहाँ पे करवा दी है, ठीक है। एक टर्म जो है वो ये नाइन वाली जो है वो इलेवन से मल्टीप्लाई करवा दी तो नाइन्टी नाइन आ गया, ठीक है, और आगे ए वन और फोर डी। इसी तरह एट वाली जो है वो सेवन से करवा दी और हमारे पास ये आ गई, ठीक है। ये इंटरचेंज तो हो सकती हैं, इसको इधर लिख लें, इसको इधर लिखते हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आपने कंफ्यूज नहीं होना। अब हम क्या करेंगे, वन ट्वेंटी सिक्स को अंदर दोनों के साथ मल्टीप्लाई करवा देंगे, नाइन्टी नाइन को भी अंदर दोनों से मल्टीप्लाई करवा दिया और हमारे पास ये जो हैं ये आंसर में आ गए। अब हमने क्या करना है, वन ट्वेंटी सिक्स नाइन्टी नाइन को इधर लाएंगे तो माइनस का हो जाएगा और नाइन्टी नाइन जब वन ट्वेंटी सिक्स में से माइनस होगा तो ट्वेंटी सेवन आंसर आ जाएगा। इसी तरह ये वाला डी इधर चला जाएगा, सॉरी ये वाला जो डी को इधर जब हम लेके आएंगे तो ये भी माइनस का हो जाएगा, हमारे पास एटीन डी आंसर आ जाएगा। इसको हम मज़ीद जब सॉल्व करेंगे तो उसमें हम क्या कर सकते हैं, दोनों में जो है वो एटीन है एक में और एक में ट्वेंटी सेवन है, तो इसमें से हम क्या है ऐसा जो हम कॉमन ले सकते हैं या हम जो है वो डिवाइड कर सकते हैं। तो नाइन के टेबल में हम इनमें से जो है नाइन को अगर कॉमन ले लें बाहर तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, three A, nine three ज़ार ट्वेंटी सेवन होता है ना, और नाइन टू ज़ार एटीन होता है। तो ये वाला नाइन हमने इधर भेजा ज़ीरो के साथ तो ज़ीरो ही हो गया, हमारे पास आंसर में क्या बच गया, three A minus two D. तो ये इस वजह से three A minus two D is equal to zero. अब हमारे पास ये एक इक्वेशन आ गई है। आल्सो गिवन that, अब हमें एक क्वेश्चन में चीज़ गिवन है, मैं आपको दिखा देता हूँ।
यहाँ पे देखें कि उन्होंने एक हमें चीज़ दी है A seven is equal to twenty, तो ये फजूल में नहीं दी, इसको अब हमने यूज़ करना है। तो देखिए इसको कि कहाँ यूज़ कर रहे हैं हम, यहाँ पे देखें कि ए सेवन उन्होंने हमें गिवन की है किसके इक्वल, ट्वेंटी के इक्वल। उसका मतलब है ए सेवन को अगर हम खोलें A one plus six D N minus one D, A one plus N minus one D वाला फार्मूला लगाया जिसमें एन हमारे पास सेवन है तो सिक्स डी रह गया। तो अब हमने क्या करना है, put A one is equal to twenty minus six D from equation two in one, ठीक है। अब हमने इक्वेशन वन में जो <clears throat> ए वन की वैल्यू है, इस ए वन की जगह हमने ये वाली वैल्यू रख देनी है जो हमने यहाँ से बनाई है, इस सिक्स डी को इधर मूव करके, ठीक है। यहाँ पे प्लस का था, उस साइड पे जाके माइनस का हो गया। तो हमने ये वाली वैल्यू जो है पुट कर दी यहाँ पे इस वाली इक्वेशन में। थ्री ए की जगह हमने वो जो वैल्यू बनाई है ये वाली ये पुट कर दी, और माइनस टू डी वही है और ज़ीरो के इक्वल है। अब थ्री को दोनों के साथ अंदर मल्टीप्लाई करवा दिया और हमारे पास आ गया है जी सिक्सटी, थ्री ट्वेंटी ज़ार सिक्सटी, सिक्स थ्री ज़ार एटीन डी और टू डी वैसे ही है। टू डी और एटीन डी को जब माइनस माइनस प्लस हुआ और बड़ी के वैल्यू का साइन लग गया, सिक्सटी माइनस ट्वेंटी डी आ गया है। सिक्सटी को इधर भेजा और माइनस सिक्सटी हो गया डिवाइडेड बाय माइनस ट्वेंटी, तो ये थ्री के इक्वल आंसर आ गया, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह हुआ कि डी इधर ही रहने दिया, माइनस सिक्सटी इधर जाके जो हो गया और जो डी के साथ ट्वेंटी है उसके डिवाइड किया माइनस ट्वेंटी, तो माइनस माइनस से सिक्सटी ट्वेंटी थ्री के इक्वल आ गया। तो डी हमारे पास अब आ गया है थ्री के इक्वल। अब हम डी की जगह थ्री पुट कर सकते हैं इक्वेशन वन में, ठीक है। इक्वेशन वन ये है हमारे पास, ठीक है। इसमें से हमने देखा थ्री ए वन यानी कि ये वाला जो थ्री ए वन है वो लिखा, और टू डी की जगह हमने डी की जगह थ्री डाल दिया। थ्री ए वन से हमने ये सिंपल किया कि टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, माइनस सिक्स उधर भेज दिया, माइनस सिक्स से थ्री डिवाइड हो गया और हमारे पास ए वन की वैल्यू टू निकल आई, ठीक है। अब हमने क्या करना है इस वैल्यू का, यहाँ पे देखें अगेन हमने अपनी ए पी जो ए टू ए वन हमें मिल गई है, ए वन हमारे पास क्या है टू के इक्वल है, ये हमारे पास है। अब ए टू किसके इक्वल होगी, ए वन प्लस डी के इक्वल, यानी टू है अगर यहाँ पे तो डी एक नंबर कम होगी, यानी सिंपल डी आ गया और ये हमारे पास आंसर आ गया। अब ए थ्री यानी थर्ड टर्म निकालनी है तो डी हमारे पास थ्री से एक नंबर कम होगा यानी टू डी से कर देंगे और ये हमारे पास एट आ गई। और इसी तरह आगे हम मूव करते जाएंगे और हमारे पास पूरी सीरीज़ निकल आई है टू फाइव एट, आगे हम चलते जाएंगे। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर।